मुझे लगता है इसमें से हमने इतना ही समझना चाहिए कि जो migrant labour है, ये migrant labour महाराष्ट के अर्थव्यवस्ता का एक हिस्सा रहा है और इसके जाने से निश्चित रूप से अर्थव्यवस्ता को start करने में, शुरूव करने में तकलीफ जाएगी और हमारी सरकार जो कह रही है कि लेबर रिप्लेस्मेंट ऐसा कागस पर नहीं होता, ऐसा अचानक यह चला गया है, इसलिए इसको नोकरी मिलती है, ऐसा नहीं होता, क्योंकि over a period of time, उनके सबके skills तयार हुए है, उन skills के आधार पर वो यहां पर थे, और वो skills कोई महने दो महने में, कोई son of the soils acquire कर पाएंगे, son of the soils को मिलता तो हमको खुशी होगी, लेकिन मुझे लगता है कि यह बहुत possible नहीं है, और इसलिए migrant labors के साथ अच्छा वेवार होना चाहिए था, यह बात मैं मानने करता हूँ.